गुद मॉर्निंग क्लास फिफ टोडे वी विल अनिस्टान मैं चप्टर टैन फिल इंदा ब्लैंक्स है यहां पर फिल इंदा ब्लैंक्स करने है आपको ठीक है कोशिन फस्स देखेंगे 115.29 मल्टिप्लाइ वन जब 115 की 115.29 की मल्टिप्लाइ करेंगे वन से तो क्या होगा सेम अएगा क्यों करते हैं जैसे कि यहांपर पॉइंट लगा है अब जो मल्टिप्लाइ करते हैं तो क्या होता है यह पॉइंट जितने 0 है 120 उतने ही point यह इधर हो जाएगा इस point को उतने ही number count करेंगे यानि 12 और यह यहाँ पह जाएगा point तो क्या होगा 1788.2 क्योंकि हमने multiply करिए न अब देखेंगे 259.1 multiply 0 अब 0 की किसी भी number से multiply करते हैं तो क्या हो जाता है 0 ही आता है ना answer इसकी जगे अगर कोई और number भी होता अगर 0 से multiply करेंगे तो answer क्या होगा 0 ही आएगा next question देखेंगे 6.825 multiply dash equal to 682.5 अब इसमें देखों यहाँ पे point था और वो क्या होगा 2 point यहाँ हो गया 2 point और आगे बढ़ गया तो क्या हुआ जैसे मैंने बताया था अगर 2 point इदर है तो क्या हुआ 2 0 यानि कि 100 से multiply करी होगी यहाँ पे ठीक है 100 से multiply करी है तभी तो 1 2 2 0 है तो 1 2 यानि कि 2 point बाद यहाँ पे 0 point लगा है ठीक है 2 point के बाद यहाँ पे होगा है अब है 28.96 divided by 100 अब जो multiply में क्या करते है जितने 0 होते राइट हैंड साइंड की तरफ उतने ही number count करके point लगा देते हैं ठीक है 1 2 point यहाँ पे लगेगा क्योंकि 2 0 यहाँ पे आ जाएगा लेकिन divide में क्या है बिलकुल उल्टा होता है यानि कि left and side पे लगते हैं 0 यानि कि यहाँ पे 1 2 2 0 है तो हम left में count करेंगे 2 number 1 और 2 और यहाँ पे 0 यहाँ पे लगेगा point यानि कि 2 के आगे तो 0.289 6 यानि कि यह multiply से बिलकुल उल्टा हो जाता है जिसकि 45.9 divide by 10 तो क्या करेंगे left and side की तरफ देखेंगे एक number count करेंगे क्योंकि 1 0 है यहाँ यहाँ पे point लगा देगे यहाँ 4.59 समझ में आगे कैसे करना है इसी तरह आप यह सारे questions को solve करेंगे और यह fill in the blanks को complete करेंगे ठीक है notebook में